Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for Competitive Examinations and I am PIYUSH. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम बात करने वाले हैं DFCCIL exam के लिए जो आपका मार्केटिंग मैनेजमेंट का पर्टिकुलर सेक्शन है, और आज आपका लेक्चर नंबर 5 है। इससे पहले 4 क्लासेस हो चुकी हैं, यानी कि 4 लेक्चर्स हो चुके हैं। उनको जाके अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो कंप्लीट कर लो। उसमें आपका पूरा मार्केट का बेसिक्स वगैरह है, नीड वांट एंड डिमांड क्या होते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें हमने कवर कर ली हैं, है ना। तो शुरू करते हैं आगे। और देखो भाई, आज हमें यहाँ पे मेटा मार्केटिंग से चीज़ों को स्टार्ट करना है, ठीक है। किससे करना है कि भाई मेटा मार्केट क्या होता है और ये मेटा मार्केटिंग क्या होती है। एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है ये आपका मार्केटिंग मैनेजमेंट में, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कंपनीज के लिए, ठीक है। चलो, आपकी क्लास नंबर ये 5 है, तो शुरू करते हैं सेशन को और थोड़ा सा नीचे आते हैं। तो ये देखो, अब सभी को ये स्ट्रक्चर ऑफ फ्लो आता है ना, कोई इसमें डाउट किसी को नहीं होगा। और हाँ, एक चीज़ और, मैं आपका टेस्ट लेने वाला हूँ जल्दी ही, और मैं उसमें कोई भी चीज़ उठा के दूंगा। और आपको मैं एक चीज़ पहले ही बता दूं, टेस्ट आपका होगा तो वो सब में से होगा, ठीक है ना। आपका उसमें मैं एच आई आर डी यानी कि हिस्ट्री ऑफ इंडियन रेलवेज भी पूछूंगा, then आपका इसके अलावा जो साइंस का सेक्शन हो गया वो भी पूछूंगा, जीके भी पूछूंगा। और मैंने आपको जो पीडीएफ दी है करंट अफेयर्स की, या फिर मैंने जो आपको टाइप्स ऑफ ट्रेन्स वाली पीडीएफ दी है, उनमें से भी आपके क्वेश्चंस होंगे, ठीक है ना। तो मैंने आज तक जितना कंटेंट आपको दिया है उन सभी में से आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो ये आप कोई मत पूछना कि क्या आएगा क्या नहीं आएगा सर, ठीक है। और जिसके मार्क्स अगर 80% से कम आए तो उसको उल्टा लटकाऊंगा, ठीक है ना। सारा रिवाइज करके रख लेना, और टेस्ट के बारे में कुछ टाइम पहले ही पता चलेगा, ये नहीं कि मैं बताऊं कि चलो 2 से 3 दिन बाद टेस्ट है। खैर चलिए, अब हम आज बात करने वाले हैं मेटा मार्केटिंग की, राइट। थोड़ा सा नीचे आते हैं। देखो यहाँ पर अगर मैं आपसे बात करता हूँ मेटा मार्केट की, ठीक है, मेटा मार्केट, तो सबसे पहले तो ये जो मेटा मार्केट टर्म है, ये जो आप टर्म देख पा रहे हो, ये किसने दिया, ये भी इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन करो। तो मोहन साहनी, ठीक है, क्या लिखोगे भाई, मोहन साहनी ने जो है इसका कॉन्सेप्ट दिया था, मोहन साहनी। अब अक्सर जो है आपको ये क्वेश्चन दो तरीके से मिलेगा, कई जगह आपको मिलेगा कि मेटा मार्केट का कॉन्सेप्ट किसने दिया, तो ये चीज़ याद रखना, मेटा मार्केटिंग, मेटा मार्केट का जो कॉन्सेप्ट है वो दिया मोहन साहनी ने। कहीं कहीं आपको ये भी मिलेगा कि टर्म क्वेश्चन ऐसा मिलेगा, the term Meta market, यानी कि जो मेटा मार्केट नाम का जो शब्द है ये किसने दिया है। तो अगर आपको ऑप्शन में फर्स्ट प्रायोरिटी हमेशा मोहन साहनी रहेगी, अगर ये ऑप्शन में नहीं दिया होता आपको तो आप यहाँ पे ई जे कैली करके आओगे, ठीक है, क्या करके आओगे, ई जे कैली, ठीक है ना। कंफ्यूज तो नहीं है कोई? तो अगर आपसे मेटा मार्केट पूछा जाए किसने दिया इसका कॉन्सेप्ट या फिर इसका नाम मोहन साहनी, अगर ये ऑप्शन में नहीं है तो इसका जो टर्म है वो ई जे कैली आप करके आओगे, क्योंकि बेसिकली जो ई जे कैली हैं इन्होंने मेटा मार्केटिंग के बारे में बताया था। किसके बारे में बताया था, मेटा मार्केटिंग। क्लियर है, क्योंकि जो मार्केटिंग टर्म है वो इन्होंने ई जे कैली ने इसका कॉन्सेप्ट दिया, जबकि जो मेटा मार्केट का टर्म था वो मोहन साहनी ने दिया था, ठीक है। दोनों चीजें याद रखना, ऑप्शन के अकॉर्डिंगली भी हम इसमें जा सकते हैं, ठीक है। चलिए अब इसकी आप एक बार डेफिनेशन लिखो, फिर मैं आपको इसको क्लियर करता हूँ क्या क्या चीजें इसमें होती हैं। तो these are the closely, यानी कि ये जो मार्केट है आपका मेटा मार्केट, ये क्या होते हैं, these are the closely related markets. क्या होते हैं भाई, closely related markets ठीक है, आ, देखो ये क्लोजली रिलेटेड मार्केट हो गए किस वजह से, देख थोड़ा सा ध्यान से सुनना, और इसके ना दो एस्पेक्ट निकल के आते हैं, दोनों एस्पेक्ट आपको बहुत ही ध्यान से समझने हैं, है ना। देखिए from the customer point of view, ठीक है ना, क्या हो गया आपका कि ये क्लोजली रिलेटेड मार्केट होते हैं, लेकिन किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, from the customer point of view, यानी कि जो कस्टमर है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये कैसे होते हैं भाई, क्लोजली रिलेटेड मार्केट्स हो गए। लेकिन एक्चुअली में ये जो मार्केट होते हैं या फिर इनके जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं वो बिल्कुल डिफरेंट होते हैं। तो but are a different set of industries, क्या लिखोगे भाई, but are the different different set of industries, ठीक है ना, इंडस्ट्रीज। अब इसको थोड़ा सा ध्यान से समझना। अब कैसे इसमें क्या हुआ, ये जो मार्केट है ना, ये बेसिकली जो कस्टमर है, अब कोई सपोज करो मैं यहाँ पे, मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, बहुत ही ध्यान से समझना, यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं और अगर कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछ लिया तो आप हो सकता है फंस जाओ, है ना। देखो अब यहाँ पर क्या है, मैं खड़ा हुआ हूँ, मैं, मैं यहाँ पे कार लेने आया हूँ, ठीक है, कार लेने आया मैं सुजुकी की, ठीक है, मारुति सुजुकी की कार लेने आया मैं, और मैंने कहा ठीक है भाई कार ले ली, अब मैं क्या कराऊंगा, इसकी फाइनेंसिंग मुझे करानी है। अब फाइनेंसिंग के लिए मैं दूसरा यहाँ पे ढूंढूंगा कि भाई फाइनेंसिंग किससे कराऊँ। तो बेसिकली अब यहाँ पे फाइनेंस कराने के लिए जो कंपनी है या फिर जो यहाँ पे मैं जिससे कार लेने गया हूँ, ये दोनों अलग अलग कंपनीज है ना, ठीक है। लेकिन मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्या होगा, ये बहुत ही क्लोजली रिलेटेड है, क्लोजली रिलेटेड है, क्योंकि मैंने तो कार ली और मुझे उसकी अब फाइनेंसिंग करानी है। या फिर सपोज करो मैंने कार ली और इसके बाद में मुझे उसके स्पेयर पार्ट्स लेने हैं, ठीक है, क्या लेना है मुझे, स्पेयर पार्ट्स लेने हैं। अच्छा एक चीज़ और यहाँ पर आप ध्यान देना कि मैं जब ये स्पेयर पार्ट लेने जा रहा हूँ तो हो सकता है कि सेम कंपनी के दोनों स्पेयर पार्ट हो, लेकिन यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे, मुझे पता है कई सारे बच्चे कंफ्यूज करेंगे इस चीज़ में कि कंपनी जो वर्ड है, ध्यान देना हमेशा कंपनी वर्ड जो है वो अलग होता है, मार्केट वर्ड अलग होता है। मैंने यहाँ पर ये नहीं बोला कि आपका डिफरेंट कंपनीज होंगी, मैंने यहाँ पर क्या बोला है, डिफरेंट सेट ऑफ इंडस्ट्रीज होंगे। यानी कि मेरा जो स्पेयर पार्ट है, सपोज करो जिस कंपनी की मैं कार लेने गया हूँ वो कंपनी स्पेयर पार्ट भी बनाती है, लेकिन उसका मार्केट अलग होगा ना। ऐसा तो नहीं है कि जब आप कार लेने जा रहे हो वहीं पे आपको साइड में वो company spare part spare parts की उसकी इंडस्ट्री लगी होगी, है ना। तो डिफरेंट सेट ऑफ मार्केट होता है, डिफरेंट सेट ऑफ इंडस्ट्रीज होती हैं। ये मैंने आपको मार्केट क्या बताया था, अगर अब आपको याद आ रहा हो कि मार्केट की डेफिनेशन, तो मैंने इसकी डेफिनेशन क्या दी थी, यहाँ पर हम किसी पर्टिकुलर गुड्स की बात करते हैं, लिखाया था मैंने, अब याद आ रही है डेफिनेशन क्या लिखाया था मैंने, यहाँ पर हम बात करते हैं किसी भी पर्टिकुलर गुड्स की या फिर सर्विसेज की, कि जहां पर कोई एक पर्टिकुलर सामान बिक रहा होगा। जैसे मैंने सब्जी मंडी का तब एग्जांपल दिया था, वहां पर सब्जी बिक रही होगी, है ना, ऐसा तो नहीं होगा कि जूते ही बिक रहे हो, ठीक है, तो वो जूते वाले मार्केट में बिकेगा। बात की गहराई तक पहुंच पाएगी नहीं पहुंच पाई, यहाँ से ये छोटे छोटे जो पॉइंट है ना, बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से फॉर्म हो जाते हैं, ठीक है। तो बात की गहराई तक आप पहुंच गए ना कि ये होते क्या है, बेसिकली मेटा मार्केट क्या है, ठीक है, ये डेफिनेशन किसकी है आपकी, मेटा मार्केट की है। तो मेटा मार्केट यानी कि मैं एमएम लिख देता हूं, तो ये मेटा मार्केट क्या है, बेसिकली क्लोजली रिलेटेड मार्केट है, यानी कि दो अलग अलग मार्केट लेकिन ये क्लोजली रिलेटेड है, किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन उनकी जो इंडस्ट्रीज का सेट है वो डिफरेंट होता है, ठीक है, क्लियर हो गया होगा। जैसे अब सपोज करो मैंने कार ले ली, फाइनेंसिंग करा ली, अब हो सकता है कि मुझे यहाँ पे ड्राइविंग एकेडमी में जाना पड़े, ठीक है। क्या करना होगा, मुझे ड्राइविंग एकेडमी में जाना पड़ेगा। अब जब मैं ड्राइविंग एकेडमी में जाऊंगा तो देखो दोनों कितनी डिफरेंट चीज़ें हैं, कार लेना अलग, कार की जो इंडस्ट्री है वो कितनी डिफरेंट है, और ड्राइविंग एकेडमी के जो स्कूल्स होंगे उनका जो मार्केट है वो बिल्कुल अलग है। लेकिन मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों साथ साथ हैं, ठीक है ना। इसी तरीके से आप दूसरा एग्जाम्पल उठा लो, मैं लैपी लेने गया, ठीक है, मैंने क्या किया, लैपी लिया, लैपी का मार्केट अलग है, लेकिन कल के दिन मेरा लैपी का सपोज करो आ, मैं माउस लेने गया, ठीक है, अलग से मैं क्या किया, माउस लेने गया, एक्सटर्नल माउस जो होता है ना, तो ये लैपटॉप का जो मार्केट है वो अलग है, माउस का मार्केट अलग है, लेकिन मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों बराबर ही हैं, क्योंकि मुझे आदत है कि भाई मैं थोड़ा सा दूर बैठ के लैपी से अपना काम करूंगा, तो उसका मैं जो लैपी में टच पैड आता है उसका यूज़ नहीं कर पाऊंगा, तो मुझे अलग से माउस लेना पड़ा, ठीक है। बट दोनों की जो सेट ऑफ इंडस्ट्रीज हैं वो डिफरेंट है। बात की गहराई तक पहुंच गए सारे के सारे, ये डेफिनेशन लिख लो, जो अंडरस्टैंडिंग बनी है एग्जाम्पल से वो अपने वर्ड्स में लिख लो, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। ये तो मेटा मार्केट हो गया, मैंने आपसे बोला था दो एस्पेक्ट होते हैं इसके, एक ही एस्पेक्ट हो गया, तो इसमें भी आप एक बार लिख लो, ठीक है, यहाँ से भी क्वेश्चंस बन ही सकते हैं। लिखो, क्या लिखोगे भाई, a meta market, a meta market, Hindi में भी मैं आपको बता दूंगा, डोंट वरी, ठीक है। अ मेटा मार्केट ब्रिंग्स, क्या करता है ये, ले आता है, brings all buyers and sellers, all buyers and sellers, यानी कि जो भी खरीदने वाले हैं या फिर जो बेचने वाले हैं, ठीक है, all the buyers and sellers in one place for one purpose, in one place, in one place for one purpose, for one purpose. अब देखो इसके आगे क्या हो जाएगा, एक प्लेस एक पर्पस, इसके आगे एक लाइन और है इंपॉर्टेंट जो बनती है आपके लिए, इंस्टेड ऑफ, क्या लिखा मैंने, instead of giving multiple product, instead of giving multiple product, थोड़ा सा नीचे आते हैं, मल्टीपल प्रोडक्ट, नहीं यार इसको ना एक ऐसे नहीं, ऐसे लिखो, ये वाली लाइन काटो इंस्टेड वाली, वेट अ सेकेंड, ये सही नहीं बनेगी आगे लाइन, इसका सेंटेंस ना हम ऐसे बनाते हैं इंस्टेड की जगह, so meta market it is a place, ठीक है, it is a place where, तो ये क्या हो गया भाई, ये एक जगह हो गई, ठीक है, it is a place where everything connected with a certain market, ठीक है, क्या हो जाएगा, everything connected with a certain market, connected with a certain market, certain market can be found, can be found, ठीक है, कैन बी फाउंड हो जाएगा, ठीक है। अब देखो बेसिकली आपको अब क्या समझना है इसमें, मैंने आपसे क्या बोला कि एक मेटा मार्केट क्या करता है, जितने भी बायर हैं जितने भी सेलर हैं उनको एक जगह लेकर के आता है एक पर्पस के लिए। ये एक पर्पस का क्या मतलब है, अब ये, ये आपको इस एग्जांपल में समझ आएगा। देखो क्या हुआ कि सपोज करो मेरा एक मार्केट था यहाँ पे, ठीक है, ये एक मार्केट है, ये कौन सा मार्केट है मेरा, यह है कार का मार्केट, ठीक है, कार का मार्केट है, ऑटोमोबाइल मार्केट है। मैं यहाँ पर गया और मैंने अपनी कार खरीद ली। अब मैंने कार खरीद ली तो इससे रिलेटेड क्या-क्या चीज़ें निकल के आई कि मुझे हो सकता है इसकी फाइनेंसिंग की ज़रूरत पड़ जाए, ठीक है। दूसरी बात, मुझे यहाँ पे ड्राइविंग स्कूल की ज़रूरत पड़ जाए, या फिर इसके बाद में, अ, इसका जो थर्ड पॉइंट होगा मॉडिफिकेशंस का, ठीक है। यानी कि आपने देखा होगा कई लोग क्या करते हैं, कार खरीदने के बाद उसमें कहीं विंडो लग, अ, विंडो में कहीं वुडन वर्क करवाएंगे, कहीं कुछ करवाएंगे, अ, बूफर वगैरह, या फिर जो साउंड सिस्टम है वो लगवाएंगे। तो ये सब काम होता है मॉडिफिकेशन वाला। तो अब हुआ क्या कि ये क्या हो गया, एक कॉमन पर्पस हो गया। ध्यान देना, बड़े ही, अ, बिल्कुल गौर से सुनना इस चीज़ को। क्या हो गया, ये क्या हो गया आपका एक कॉमन पर्पस हो गया। इस कॉमन पर्पस को लेकर के, इस कॉमन पर्पस को लेकर के कितनी सारी चीजें निकल के आ रही हैं, फाइनेंसिंग हो गया, ड्राइविंग हो गया, मॉडिफिकेशन हो गया। तो ये सारी की सारी चीजें हमने एक मार्केट में डाल दी, एक पर्टिकुलर मार्केट में डाल दी, और इस मार्केट को बोल दिया एक ऐसा मार्केट है, मेटा मार्केट है, ठीक है। कैसा मार्केट हो गया ये, मेटा मार्केट हो गया। इसमें आपको जो कोई कॉमन पर्पस है, यानी कि जो कार वाले जितना भी ऑटोमोबाइल से रिलेटेड आपको सर्विसेज चाहिए होती हैं, फाइनेंसिंग हो गया, चाहे वो ड्राइविंग स्कूल हो गया, ड्राइविंग आपका हो गया, या फिर जो भी मॉडिफिकेशन हो गया, वो सारा का सारा आपको यहाँ पर मिल जाएगा एक साथ। तो हुआ क्या है बेसिकली कि जितने भी आपके सेलर थे जिनको उससे रिलेटेड, यानी कि जो फाइनेंसिंग कंपनीज हो गई, या फिर जो आपके ड्राइविंग टेस्ट सिखाने वाले स्कूल हो गए, या फिर आपका यहाँ पर मॉडिफिकेशन वाले सेंटर हो गए, इन सभी के सभी ये क्या कहाँ पर पहुंच गए, मेटा मार्केट में पहुंच गए। किस पर्पस के लिए कि भाई कार वाला जो भी कस्टमर होगा उसे हम अपना बेच देंगे। इसी तरीके से आपके जितने बायर थे कार वाले, उनका कॉमन पर्पस क्या हो गया, उनको सपोज करो फाइनेंसिंग करानी है तो फाइनेंसिंग मिल जाएगी, या फिर आपको यहाँ पे ड्राइविंग सीखनी है तो वो ड्राइविंग भी मिल जाएगी, ठीक है। तो बेसिकली इसका ये मतलब हुआ। नाउ सेकंड लाइन देखो क्या लिखा है, it is a place where everything connected with a certain market, यानी कि कोई एक सर्टेन मार्केट होगा, जैसे हमारा ऑटोमोबाइल मार्केट हो गया, ये सर्टेन मार्केट है, इससे रिलेटेड जितने भी चीजें होंगी, ठीक है ना, वो आपको यहाँ पर मिल पाएंगी। कहाँ पर, मेटा मार्केट में। बात की गहराई तक पहुंचे कि नहीं पहुंचे, एक तो सर्टेन मार्केट होगा। कभी भी अगर आपसे पूछा जाए कि मेटा मार्केट के साथ में क्या रिलेटेड होता है हमेशा, तो याद रखना मेटा मार्केट के साथ हमेशा सर्टेन मार्केट जुड़ा ही जुड़ा रहेगा। ये अंडरस्टूड है कि एक सर्टेन मार्केट तो होना चाहिए, तभी ये मेटा मार्केट पैदा हुआ है। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछे कि is, is it must to be a certain market with a meta market, तो क्या बोलोगे, यस इट इज ट्रू, ठीक है ना। तो बात समझ गए कैसे क्वेश्चंस बनेंगे, क्या चीजें बनेंगी। तो ये था आपका मेटा मार्केट। नाउ एक आपका एक डेफिनेशन आती है मेटा मार्केटिंग की, ठीक है। इसकी डेफिनेशन नोट डाउन कर लो, धीमे धीमे आपको समझ में आएगी। इसकी डेफिनेशन हो सकता है अभी समझ ना आए तो कोई बात नहीं, बट इसके टर्म्स हम आगे डिस्कस करने वाले हैं तो आपको ये क्लियर हो जाएगी। नाउ मेटा मार्केटिंग की डेफिनेशन किसने दी थी, ई जे कैली ने दी थी, ठीक है। किसने दी थी, ई जे कैली ने। ये मैंने आपको बता ही दिया ऊपर। डेफिनेशन लिखो इसकी, It is the synthesis, क्या लिखोगे भाई, it is the synthesis, it is the synthesis of, क्या होता है भाई, ये सिंथेसिस होता है ऑल मैनेजेरियल, ऑल मैनेजेरियल यानी कि जो आपका मैनेज, मैनेजर लेवल पे होती है ट्रेडिशनल, ट्रेडिशनल, इसके बाद में क्या हो जाता है साइंटिफिक, साइंटिफिक सोशल, देन आपका हो जाएगा हिस्टोरिकल, ठीक है, scientific social and historical foundations of marketing, ठीक है। तो बेसिकली मेटा मार्केटिंग है कुछ नहीं, ये सिंथेसिस है, यानी कि ये सिंथेसिस का मतलब होता है एक तरीके से uh, जब हम जैसे जो आपका फोटोसिंथेसिस है वो भी एक सिंथेसिस वाली प्रोसेस होती है ना, कि हमने सनलाइट से सिंथेसिस करके बना दिया, ग्लूकोज या स्टार्च में खाना को बदल दिया है ना, ये प्रोसेस हिंदी में आप लोग समझ गए होंगे सिंथेसिस क्या होता है। तो ये जितनी भी मैनेजेरियल है, ट्रेडिशनल मार्केटिंग हो गई, मैनेजेरियल मार्केटिंग हो गई, साइंटिफिक मार्केटिंग हो गई, और जो आपका हिस्टोरिकल और सोशल फाउंडेशन है मार्केटिंग का, इन सभी का सिंथेसिस होती है क्या, आपकी meta marketing, because there is a certain market associated with a meta market, क्योंकि आपका जितना भी काम हो रहा होगा मेटा मार्केट का, उसके लिए एक सर्टेन मार्केट ऑलरेडी बना हुआ है, तो उसमें जितने भी आपका मार्केटिंग के टाइप्स होते हैं उन सभी का सिंथेसिस करके जो मार्केटिंग की जाती है उसे हम मेटा मार्केटिंग बोलते हैं, ठीक है। समझ में आती है कि इतनी सी बात। अब आपको ये मैनेजेरियल मार्केटिंग क्या होती है, ट्रेडिशनल क्या होती है, ये अभी समझ आएगा जब अभी हम अभी हम मार्केटिंग पे ही मूव करने वाले हैं कि मार्केटिंग की क्या डेफिनेशन है, कैसे कैसे मार्केटिंग मैनेजमेंट पे बातें करी जाएंगी, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए अगली वाली बात पे आते हैं यहाँ पे। अच्छा एक चीज और, अब अब ये मेटा मार्केटिंग का कॉन्सेप्ट आया तो ये सब आया, अब इसमें क्या इंपॉर्टेंट बात थी, जैसे कि जैसे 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 आपका ये मेटा मार्केट का जो कॉन्सेप्ट है ये डेवलप होने लग गया ना, तो अब आप देखोगे जैसे मैंने आपको बताया ऑटोमोबाइल का मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, तो अब ना मारुति जो है, मारुति कंपनी जो है, इनके यहाँ पर ड्राइविंग स्कूल्स भी खुल गए हैं, ठीक है। क्या खुल गए हैं, ड्राइविंग स्कूल खुल गए हैं। इसके अलावा जैसे कि अगर आप देखोगे तो एक कंपनी है अपनी ये महिंद्रा और टाटा, ठीक है, कौन सी है भाई, महिंद्रा एंड टाटा। तो इन दोनों ने, आपको पता है भाई ऑटोमोबाइल टाटा ग्रुप का और फिर महिंद्रा का आता है, तो इन दोनों ने अब क्या किया है, इन दोनों कंपनीज ने अपनी फाइनेंसिंग सर्विसेज भी प्रोवाइड करनी शुरू कर दी है ऑल इंडिया में। तो बेसिकली मेटा मार्केटिंग से हुआ क्या कि जो कंपनीज थी उन्हें पता चला हमारे कस्टमर को ये ये नीड है, वो इस मार्केट में जा रहे हैं, तो उन्होंने खुद ही उस मार्केट में अपना क्या है बिजनेस डालना स्टार्ट कर दिया। इससे हुआ क्या कि भाई कस्टमर को भी ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, कस्टमर को भी जो जैसे कि सपोज करो मुझे मा, जो मारुति कंपनी है उसके ऊपर मेरा ट्रस्ट है, तो मैं अब ज़रूर उसका जो ड्राइविंग स्कूल है वो ज्वाइन कर पाऊंगा क्योंकि मैं ऑलरेडी उसकी कार ले रहा हूँ, तो मेरा एक ट्रस्ट टाइप का बिल्डअप हो जाता है। ये साइकोलॉजिकल फैक्टर्स होते हैं, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था ना कि जो कस्टमर का जो एटीट्यूड है वो किन चीज़ों पे प्रेजेंट होता है, किन चीज़ों पे सॉरी डिपेंड करता है, याद आ रहा है ना? तो वो साइकोलॉजिकल फैक्टर्स में ये चीज़ होती है। जैसे अब महिंद्रा और टाटा, मेरा टाटा पे ट्रस्ट है तो मैं कहूँगा ठीक है यार टाटा से ही मैं अपनी फाइनेंसिंग करा लेता हूँ, इससे मुझे भी फायदा हो जाएगा और जो कंपनी दे रही है उसे भी फायदा हो जाएगा, क्योंकि उसने मेटा मार्केटिंग को यहाँ पे अपना देख रखा है कि क्या क्या कस्टमर लेते हैं, तो उन्होंने उस चीज़ में हाथ डालना शुरू कर दिया। जैसे कि आप वीडियोकॉन को ही देख लो, वीडियोकॉन जो है पहले ये क्या करता था, वीडियोकॉन की टीवी वगैरह आती थी, अब देखो इसकी डीटीएच सर्विसेज भी आती हैं, इसकी टीवीज भी आती हैं और आ, क्या बोलते हैं डीवीडी वगैरह भी आती हैं, ठीक है। तो इन्होंने अब क्योंकि इनके कस्टमर को डीवीडी, जब जिसने टीवी लगवाई है वो डीटीएच तो लगवाएगा ना, ठीक है। तो बस इस तरीके की चीज़ें होती हैं, समझ गए होंगे सारे लोग, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत ही कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस बनते हैं मेटा मार्केट से, आई होप क्लैरिफाइड है। Now we are moving on, अब हम बात करने वाले हैं मार्केट के थर्ड टाइप पे, ठीक है। ये मैंने आपको दो टाइप बता दिए, मैंने बोला था मार्केट का जो डिवीजन है वो तीन तरीके से करते हैं हम। पहला वाला तरीका आपने देख लिया, वही वाला जो बेसिक मार्केट्स होते हैं, ठीक है ना, जिसमें फ्लो ऑफ इकोनॉमी रहता है। दूसरा वाला आपने मार्केट प्लेस, मार्केट स्पेस और फिर मार्केट मेटा मार्केट देखा। नाउ अब हम बात करने वाले हैं मार्केट किसके ऊपर ये डिपेंड करेगा, कस्टमर्स एंड प्रोडक्ट के, ठीक है। यानी कि आपका यहाँ पर कस्टमर कौन होगा या फिर आपका जो प्रोडक्ट या सर्विस आप दे रहे हो उसके अकॉर्डिंग आपका क्या मार्केट बनेगा, ठीक है। और इन मार्केट्स को ध्यान देना क्या बोला जाता है, की कस्टमर मार्केट्स भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है, की कस्टमर मार्केट्स। कितने टाइप के होते हैं भाई, ये आपके टोटल फोर टाइप्स के होते हैं, ठीक है। कितने टाइप के, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए की कस्टमर मार्केट्स, तो टोटल फोर टाइप्स के होते हैं। पहला वाला आपका क्या हो जाएगा, कंज्यूमर मार्केट हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाता है, कंज्यूमर मार्केट। अब ये जो कंज्यूमर मार्केट है ये भी यार दो पार्ट्स में आपका डिवाइडेड रहता है, fast moving consumer goods market, ठीक है। इसको क्या लिखोगे भाई, फास्ट मूविंग, एक होता है आपका फास्ट मूविंग, एक होता है ड्यूरेबल्स, ठीक है। ये दो टाइप के होते हैं, तो इजी ही है, इसमें कुछ खास होता नहीं है। बेसिकली कौन से मार्केट होते हैं जहां पर आपका जो कंज्यूमर है, ठीक है, ध्यान देना, जहां पर हम कंज्यूमर स्पेसिफिक चीजें बना रहे होते हैं, या फिर ये बेसिकली जो रिटेलर मार्केट्स होते हैं ना, यानी कि जैसे कोई रिटेलर है वो सामान बेचने के लिए उसने अपनी दुकान लगाई। अब जैसे हम लोग हैं, हम लोगों को टूथपेस्ट चाहिए होगा तो हम किसके पास जाएंगे, रिटेलर के पास जाएंगे कि भाई लाओ टूथपेस्ट दे दो, ठीक है ना। तो ऐसे मार्केट्स को बोला जाता है कंज्यूमर मार्केट्स। फास्ट मूविंग में कौन से प्रोडक्ट आ जाते हैं, जो आपके प्रोडक्ट जल्दी यूज हो जाते हैं, जिनका हमें बार बार यूज करना पड़ता है। तो यहाँ पर याद रखना कि फास्ट मूविंग मार्केट्स में, फास्ट मूविंग मार्केट या फिर इनको basically fast moving product consumer product market बोलते हैं। तो इनमें कौन से प्रोडक्ट रहेंगे जिनकी जो फ्रीक्वेंसी है, ठीक है, जिनको खरीदने की जो फ्रीक्वेंसी है वो ज़्यादा होगी, ठीक है ना। बाइंग फ्रीक्वेंसी लिख लो, बाइंग फ्रीक्वेंसी जो जिन प्रोडक्ट की ज़्यादा होगी वो वो कौन से मार्केट में रहेंगे भाई, फास्ट मूविंग मार्केट में रहेंगे। और जिनकी बाइंग फ्रीक्वेंसी कम होगी, ठीक है ना, क्या होगी भाई, जिसकी बाइंग फ्रीक्वेंसी बाइंग फ्रीक्वेंसी जिसकी कम होगी वो अपने ड्यूरेबल्स मार्केट में रहेंगे। फास्ट मूविंग में क्या हो जाएगा, हम डेली यूज में टूथपेस्ट यूज करते हैं, ठीक है, क्या हो गया हमारा भाई, टूथपेस्ट हो गया, सोप हो गया, शैम्पू हो गया, और जितनी भी चीज़ें आप लोग यूज़ करते हो जो जल्दी जल्दी खत्म हो जाती हैं वो कैसे में आ जाएंगी, फास्ट मूविंग में। अब ड्यूरेबल्स में क्या होगा, कार हो गई, ठीक है, तो अब अब अगर आपने कार ली है तो कम से कम दो से तीन साल तो चलाओगे, ठीक है। अब देखो, और जैसे कि <coughs> वॉशिंग मशीन हो गया आपका, ठीक है, क्या हो जाएगा, वॉशिंग मशीन हो जाएगा, या फिर आपका रेफ्रिजरेटर फ्रिज हो गया, ठीक है, या फिर इसके अलावा आपका एसी हो गया। ये सब चीज़ें क्या होती हैं, ड्यूरेबल्स होती हैं, यानी कि काफ़ी टाइम तक आप इनका खरीदारी नहीं करते हो। अब आपको याद आ रहा होगा, मैंने आपको जब सेगमेंटेशन कराया था तो मैंने क्या बताया था कि भाई घर एक बार खरीदते हैं लाइफ में, कुछ चीज़ें बार बार खरीदते हैं, तो जो टाइम पीरियड है वो हमेशा डिफरेंट रहता है हर किसी कंपनी के लिए। याद आ रहा है? देखो हर चीज़ बिल्कुल रिलेटेड है, तो टाइम पीरियड वाली बात ही है यहाँ पे कि भाई आप जिस फ्रीक्वेंसी के हिसाब से खरीदोगे वो दो मार्केट्स में आपका डिवाइडेड रहेगा। क्लियर है मेरी बात? चलिए, ये तो हो गया आपका सिंपल सा कंज्यूमर मार्केट। तो भाई एक पॉइंट और इसमें आप डाल लो कि यहाँ पे क्या है, फ्रीक्वेंसी हमारी कैसी है, बाइंग फ्रीक्वेंसी, यहाँ पर हमारी बाइंग फ्रीक्वेंसी कम है, यानी कि जो प्रोडक्ट की लाइफ साइकिल है, ये पॉइंट भी आप लिख लो यहाँ से, छोटे मोटे क्वेश्चंस बनते रहते हैं। प्रोडक्ट की लाइफ साइकिल की मैं यहाँ पर आपसे बात कर रहा हूँ, तो दोनों का यहीं पे बता देता हूँ। देखो अगर आपका मैं ड्यूरेबल्स की बात करूं तो इसमें जो प्रोडक्ट की लाइफ साइकिल होती है वो कैसी होगी, ज्यादा होगी ऑफ कोर्स, और जो आपकी प्रोडक्ट की लाइफ साइकिल है वो जो हमारे जो ये क्या बोलते हैं फास्ट मूविंग प्रोडक्ट हैं, उसमें जो प्रोडक्ट की लाइफ साइकिल है वो ऑफ कोर्स कम रहेगी क्योंकि फास्ट मूविंग है, ठीक है ना। जो आपका बिस्किट ले लो, ठीक है, नमकीन ले लो, जो भी है, ये सारे प्रोडक्ट जल्दी जल्दी फिनिश होते रहते हैं। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट वाले टाइप पे आते हैं। आपका जो नेक्स्ट मार्केट है कंज्यूमर मार्केट हो गया, then next number पे हमारा आ जाता है इंडस्ट्रियल या फिर बिजनेस मार्केट, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, इंडस्ट्रियल या फिर आपका कौन सा हो जाएगा भाई, बिजनेस मार्केट, बिजनेस मार्केट हो जाएगा। देखो अब इसको, तो भाई अब इस मार्केट में क्या क्या मिलेगा, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ से बनते हैं एक बार उनको आप नोट डाउन करो। तो एक लाइन ही लिखा देता हूँ। देखो इंडस्ट्रियल या फिर बिजनेस मार्केट में क्या होगा, हमारे जो बायर्स होंगे वो भी कौन से होंगे, इंडस्ट्रियल या बिजनेस बायर्स। तो ये लाइन आप सीधा यहाँ पे चिपकाओ, इंडस्ट्रियल या बिजनेस, आगे लिखो बायर्स, ठीक है। क्या होगा, buyers purchase, purchase products, products like. अब देखो क्या क्या प्रोडक्ट्स यहाँ पर परचेज कर सकते हैं, यानी कि इस मार्केट में क्या क्या चीज़ें मेनली मिलती हैं। जैसे कि आपका एक तो रॉ मटेरियल हो गया, ठीक है। अब कंपनी है या फिर बिजनेस है कोई इंडस्ट्री है, उसको ऑफ कोर्स रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ेगी। जैसा जो बेसिक में मैंने आपको अगर याद हो तो रिसोर्स मार्केट बताया था, ठीक है। तो एक काइंड ऑफ रिसोर्स मार्केट है, बट ये आपका रिसोर्स मार्केट हम इसे पर्टिकुलरली नहीं बोलेंगे, ठीक है। ये काइंड ऑफ आपका रिसोर्स मार्केट हो सकता है, यानी कि अगर मैं इसका वेन डायग्राम बनाऊं तो ये जो है आपका ये रिसोर्स मार्केट है और <clears throat> ये आपका रिसोर्स मार्केट है और इसके अंदर बैठा हुआ है क्या, इंडस्ट्रियल या फिर बिजनेस मार्केट। समझ गए होगे, ठीक है। वेन डायग्राम सबको आता है ना। चलो अब रॉ मटेरियल हो गया, यहाँ पे रॉ मटेरियल मिलता है। इसके अलावा आपका क्या मिलता है, फिनिश्ड प्रोडक्ट भी मिलते हैं, ठीक है। अभी बताऊंगा कौन कौन से फिनिश्ड प्रोडक्ट मिलते हैं। आप कहोगे सर फिनिश्ड प्रोडक्ट तो हमें, अब देखो वही बात है ना, मैंने आपसे क्या बोला कि इंडस्ट्रियल या फिर बिजनेस मार्केट जो है वो रिसोर्स मार्केट तो आप कह सकते हो, बट कंप्लीटली अगर हम ये कहें कि भाई पूरा का पूरा रिसोर्स मार्केट इसके अंदर है तो ऐसा नहीं है, बिकॉज इंडस्ट्रियल या फिर बिजनेस मार्केट में आपका जो सेकंड वाला पॉइंट था वो भी आ जाएगा, ठीक है ना। जैसे कि देखो ऊपर वाली मैं आपको चार्ट पे लेके चलता हूँ जो हमने सबसे पहले देखा था। हाँ देखो यहाँ पर बेसिकली क्या हुआ था, हमें फिनिश्ड प्रोडक्ट कहाँ पे मिल रहा था, फिनिश्ड प्रोडक्ट हमें यहाँ पे मिल रहा था मैन्युफैक्चर मार्केट के बाद में, ठीक है ना, जब इंटरमीडिएटरी के पास आ रहा था। तो ये अलग चीज़ है थोड़ी सी, आप लोग कंबाइन मत कर देना। मुझे पता है आपको कहाँ कहाँ डाउट आने वाले हैं क्योंकि बहुत टाइम हो गया आपके कमेंट्स देखते देखते। अब चलो, अब ये फिनिश्ड प्रोडक्ट, अब मुझे ना पता चल गया कि यार ये मेरे बच्चे जो है वो कहाँ कहाँ तक चीज़ों को सोच रहे हैं, कहाँ कहाँ नहीं सोच रहे हैं। खैर रॉ मटेरियल फिनिश्ड प्रोडक्ट हो गया। इसके अलावा यार एक चीज़ ध्यान देना, यहाँ पे आपका आउटसोर्सिंग भी होती है, ठीक है। अगर आपसे कभी क्वेश्चन पूछ ले कि जो आउटसोर्सिंग करती हैं कंपनीज वो किस टाइप के मार्केट में किया जाएगा, तो उसमें आप क्या बोलोगे, सर हमारा इंडस्ट्रियल या फिर बिजनेस मार्केट में आउटसोर्सिंग की जाती है, ठीक है। चलिए आउटसोर्सिंग हो गया। इसके अलावा ऑफिस सप्लाईज वगैरह भी हो सकती हैं, ठीक है। ये तो ऑफिस सप्लाईज हो गई, तो ये भी आपका कहाँ से आती है, इंडस्ट्रियल या फिर बिजनेस मार्केट से। रॉ मटेरियल में क्या होगा, देखो रॉ मटेरियल में आपका कोक हो गया, ठीक है, कोक की जरूरत पड़ती है ना फैक्ट्रीज में, क्रूड ऑयल हो गया, रॉ मटेरियल होता है क्रूड ऑयल। इसके अलावा आपका आयरन की ओर्स हो गई, ठीक है, आयरन ओर्स हो गई, तो इनकी जरूरत पड़ती है। देन फिनिश्ड प्रोडक्ट का क्या होगा, देखो फिनिश्ड प्रोडक्ट का मतलब है कि जैसे कि सपोज करो मेरी कोई कंपनी है, ठीक है, अब उसे यहाँ पे प्रोसेसर की जरूरत पड़ेगी ना। प्रोसेसर कैसा होता है, फिनिश्ड प्रोडक्ट होता है, ठीक है, माइक्रो प्रोसेसर की बात कर रहा हूँ, जो बड़े बड़े कंप्यूटर्स होते हैं ना उनमें माइक्रो प्रोसेसर डाला जाता है, तो ये आपको पता होगा, ये हमारे कंज्यूमर्स यूज नहीं करते हैं, ये जो कंपनीज होती हैं उनमें यूज किया जाता है, ठीक है ना। चलो आपका माइक्रो प्रोसेसर हो गया। इसके अलावा पावरफुल जनरेटर्स हो गए, ठीक है, पावरफुल जनरेटर्स। अब ये जो जनरेटर है वो किसी कंपनी में ही लगाएंगे, हम अपने घर में तो पावरफुल जनरेटर्स को नहीं लगाते हैं, पावरफुल, ठीक है। चलो अब आउटसोर्सिंग में क्या हो गया, जैसे कि अगर आप आजकल की कंपनीज को देखोगे तो ये क्या करती हैं कि सिक्योरिटी सर्विसेज हो गई, ठीक है, सिक्योरिटी सर्विसेज आजकल बहुत ज़्यादा आउटसोर्स की जाती है। हमने किसी कंपनी को पर्टिकुलर बोल दिया कि हमारी जो इंडस्ट्री है उसके लिए अपनी सिक्योरिटी सर्विसेज आप दे दो हमें, ठीक है। या फिर आपका <clears throat> जो आ, क्या बोलते हैं कॉल सेंटर की सर्विसेज होती हैं, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा आउटसोर्स की जाती है। इसके अलावा आजकल अकाउंटिंग सर्विसेज को भी आउटसोर्स किया जा रहा है, ठीक है, जो अकाउंट जैसे अकाउंटिंग वगैरह करनी है ना, वो आ, पूरी लिस्ट प्रिपेयर करनी होती है, एक्सेल सीट होती है, तो वो सब भी आजकल आउटसोर्स करने लग रहे हैं। और इवन ये ऐसा नहीं है कि आपका प्राइवेट कंपनीज ही कर रही हैं, आजकल ये गवर्नमेंट कंपनीज भी कई सारी इनको आउटसोर्स करती हैं, ठीक है, इन सारी सर्विसेज को। क्लियर हो गया तो बात समझ में आ गई होगी क्या होता है। अब ऑफिस सप्लाईज में भी आपको पता ही होगा भाई ऑफिस सप्लाईज क्या क्या होती हैं कि आ, कुछ रिपेयर आइटम भी हमें रखना पड़ता है अपनी इंडस्ट्रीज में, ठीक है। रिपेयर आइटम्स वगैरह हो गए तो वो ऑफिस सप्लाईज में आपकी टेबल चेयर, ठीक है, ये सारी ये सारी चीज़ें, काफ़ी सारे सिस्टम का पूरा सेट हो गया, ठीक है, तो ये सब होता है। आई होप समझ गए हो गया अभी इंडस्ट्रियल और बिजनेस मार्केट में क्या क्या होता है, क्लियर है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, कैसा भी क्वेश्चन पूछ ले। थर्ड वाले टाइप पे आते हैं, ठीक है। देखो भाई थर्ड वाला टाइप हमारे पास कौन सा हो जाता है, ग्लोबल सॉरी गवर्नमेंट मार्केट, ठीक है। नहीं, पहले हम लोग ग्लोबल को ही पढ़ते हैं। देखो ग्लोबल मार्केट, इसके बाद मैं आपको बताऊंगा गवर्नमेंट मार्केट या फिर नॉन प्रॉफिट मार्केट के बारे में, ठीक है। चलो ग्लोबल मार्केट समझेंगे अब। पॉलिटिकल डिफरेंसेस होते हैं, ठीक है। तो देखो अब इस टाइप के मार्केट में हम क्या कर रहे होते हैं कि जैसे जो कंपनीज हैं वो ग्लोबली अलग अलग कंट्रीज में एंटर कर रही होती हैं, ठीक है। मैंने आपसे क्या बोला था, ये जो हम मार्केट पढ़ रहे हैं वो किस टाइप के हैं, कस्टमर सेंट्रिक, यानी कि की कस्टमर मार्केट है। तो पहले वाले मार्केट में देखा हमारा कस्टमर कौन भाई, कंज्यूमर है। दूसरे वाले में हमारा कस्टमर कौन है भाई, मार्केट या मार्क, जो हमारा बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग या फिर इंडस्ट्रीज है, ठीक है। थर्ड वाले में हमारा मार्केट कहाँ पर है, जो ग्लोबल मार्केट है, यानी कि हमारा मार्केट जा रहा है अलग अलग कंट्रीज में। सपोज करो मैं अभी इंडिया में रहता हूँ, ठीक है, इंडिया में रहता हूँ, अगर आपको याद हो मैंने अपनी एक कंपनी खोली थी माई फोन, ठीक है। अब मैंने माई फोन कंपनी खोली है तो मुझे क्या करना होगा अलग अलग कंट्रीज में जाने के लिए, सबसे पहले तो जो डब्ल्यू टी ओ है उसकी क्या यहाँ पे गाइडलाइंस हैं वो देखनी पड़ेंगी, ठीक है। इसके बाद में उस कंट्री में क्या पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं, यानी कि अभी इंडिया में अलग पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं उसके अलग होंगे। इसके अलावा वहाँ का क्या कल्चर है लोगों के बीच में। अब देखो मैंने क्या बोला, कस्टमर का एटीट्यूड कितने पांच फैक्टर बताते हैं, उन पांचों फैक्टर के मुझे यहाँ पे या थोड़ा देखना पड़ेगा, ठीक है। उसी हिसाब से मुझे अपना जो प्रोडक्ट है वो डिज़ाइन करना पड़ेगा उनके लिए, ठीक है ना। फिर आपका आ जाता है कि जो प्रॉपर्टी वगैरह है मुझे वहाँ पर कैसी क्या मिलेगी। ऐसा ना हो कि आप उस कंट्री में जाते रहे हो, आपने अदर फैक्टर्स को देखा नहीं ठीक से और आपको प्रॉपर्टी में ही दिक्कत पड़ गई, ठीक है। अब कोई कंपनी है वो अपना अगर प्रोडक्शन यूनिट देखना, अगर कोई कंपनी अपना प्रोडक्शन यूनिट यूएसए में लगाएगी तो क्या होगा, उसका बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा, है ना। प्रोडक्शन यूनिट लगाने के लिए आपको देखना पड़ेगा कि भाई मेरा जो लेबर चार्जेस है वो कितना पड़ेगा। तो यूएसए में तो लेबर चार्जेस बहुत ज़्यादा है, तो आपको वो लेबर चार्ज देने में ही पूरे का पूरा पैसा चला जाएगा। तो मैं अपना माई फोन की फैक्ट्री का जो आ, जो बेसिकली मेरा प्रोडक्शन यूनिट होगा मैं कहाँ पे खोलना चाहूँगा, उस कंट्री में खोलना चाहूँगा जहाँ पर मुझे एक तो लेबर क्या मिले, थोड़ी सी चीप मिल जाए, और जहाँ पर प्रॉपर्टी मुझे प्रॉपर्टी के जो लॉज हैं या फिर वो मुझे जो छूट दे रही है वहाँ की गवर्नमेंट, वहाँ का पॉलिटिकल जो इन्वायरमेंट है वो कैसा है, या फिर वहाँ का जो अदर एस्पेक्ट है वो मेरी कंपनी को फेवर करते भी हैं या नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें देखी जाती हैं कहाँ पर, आपका ग्लोबल मार्केट में, ठीक है। क्लियर हुआ क्या, सबको समझ में आया ग्लोबल मार्केट में क्या होता है? यहीं से आपके चार पांच क्वेश्चन उठा लिए जाते हैं। जो मैंने आपको बातें बताई हैं उनको अपने अकॉर्डिंग आपको नोट डाउन करना है, ठीक है। मेरी बात को सुनो, उसको नोट डाउन करो। क्लियर हुआ? हाँ जी, और इवन इसके अलावा आपको और कौन से एस्पेक्ट देखने होंगे, अगर आप किसी अलग कंट्री में एंटर करते हो ना, तो आप अकेले अपने दम पे, अगर आपका कंपनी बढ़िया कमा चुकी है, यानी कि गूगल वगैरह है, वो तो अपने दम पे मैन्युफैक्चरिंग प्लांट खोल लेगा, लेकिन अगर कोई छोटी मोटी कंपनी होगी तो उसे अपने साथ में एक पार्टनर भी ढूंढना पड़ेगा उस उस पर्टिकुलर कंट्री का ही, कि भाई किसी पार्टनर के साथ में मैं अगर अपना प्रोडक्ट डालता हूँ वो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो बहुत सारी चीज़ें इसमें आपको देखनी पड़ती हैं। तो चलो लिखा देता हूँ आपको ये, ठीक है ना, लिख लो, चलो ठीक है, लिखो, क्या लिखोगे भाई, companies in the global market place, ठीक है, क्या लिखोगे भाई, companies in the global market place, global market place, यानी कि ग्लोबल मार्केट प्लेस। अब आपको समझ में आ रहा होगा मैं कहाँ की बात कर रहा हूँ, फिजिकल फॉर्मेट की बात कर रहा हूँ। अभी मैंने आपसे जो बात करी है, मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हो गई, प्रोडक्शन यूनिट हो गई, ये सारी की सारी क्या है भाई, आपका जो मार्केट प्लेस है वही है, ठीक है। अब आपको समझ में भी आ रहा होगा कि सर मार्केट प्लेस है क्या, इसलिए मैं जो भी करा रहा हूँ बहुत ही यार स्ट्रक्चर्ड वे में रखने की कोशिश करता हूँ कि आपको चीज़ें रिलेट होती जाए, है ना। खैर मार्केट प्लेस, अब आपको क्या करना है, companies in the global market place must decide, must decide. अब देखो डिसाइड क्या क्या करना होता है, which country to enter, which country to enter, यानी कि आपको किस देश में जो है अपना यूनिट लगानी है। दूसरा पॉइंट आता है आपका यहाँ पर क्या कि how to enter as, how to enter, यानी कि आप उस कंट्री में एंटर करना चाहते हो किस तरीके से, आपका कोई वहां पर पार्टनर है या फिर आप किसी पार्टनर के साथ अपना प्रोडक्ट बेचने जा रहे हो, ठीक है, एज अ सेलर जा रहे हो अकेले, या फिर आप वहां पर अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट या फिर मैन्युफैक्चरर के फॉर्मेट पे जा रहे हो, या फिर आप देखो मैन्युफैक्चरर भी दो टाइप के होते हैं कि भाई आप किसी के साथ पार्टनरशिप में मैन्युफैक्चर करो या फिर आप सोलो मैन्युफैक्चर करो, ठीक है। तो इस टाइप से चीज़ें। तो आपको ये क्वेश्चन कैसे देगा बताता हूँ कि बेसिकली पूछ लेगा कि सोलो सोलो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट मैंने किसी कंट्री ए में खोली तो वहाँ तो ये किस टाइप का मार्केट में आएगा, तो ये ग्लोबल मार्केट में आएगा, बेसिक ही है यार, I think आप लोग ये खुद से भी सोच के लगा पाओगे, है ना। इसके अलावा ये हो गया, ठीक है। फिर आप या फिर यहाँ पर आप एज अ लाइसेंसर जाना चाहते हो, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि आप किस तरीके से एंटर करने वाले हो ग्लोबल मार्केट में, ये चीज़ हो गई। फिर आप क्या करोगे भाई, अगला point, how to price product in different countries, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, how to price products products in different countries, ठीक है, यानी कि आपका जो प्रोडक्ट है वो डिफरेंट कंट्रीज में कैसे बिकेगा। अब आपने अगर देखा हो, आप अगर ऑब्जर्व करोगे तो जो आईफोन की चार्जेस हैं, चलो ठीक है आज आईफोन नहीं उठाते हैं, ठीक है, आज उठा लेते हैं नोकिया को, राइट। नोकिया के अगर आप प्राइजेस देखोगे या फिर आपका वन प्लस हो गया, ठीक है, वन प्लस हो गया, तो अगर आप इन फोन्स में ऑब्जर्व करोगे ना, जो लोग टेक से रिलेटेड रहते हैं या फिर टेक की न्यूज़ सुनते हैं, उन्हें पता होगा यार कि वन प्लस या फिर ये जो फोन्स होते हैं ना, ये यूएई में इनकी कीमत कुछ और होती है और इनकी कीमत इंडिया में कुछ और होती है, यूएसए में कुछ और होती है, ठीक है। तो ये कीमत क्यों वरी कर रही है, वो उस हिसाब से कर रही है कि उन्हें वहां पर एक तो एक्सपोर्ट करने में कितना पैसा लग रहा है, जो आपकी टैक्स वगैरह है उसमें कितना पैसा लग रहा है, और वहाँ की कंट्री की जो आपका बेसिकली उससे पहले क्या रिस्पॉन्स आया है लोगों का, आपका उसने प्राइस पे पैसा, अपने प्राइस पे जो प्रोडक्ट है वो बिक रहा था या नहीं बिक रहा था, आपको प्रॉफिट का मार्जिन ठीक ठाक बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा है, वो सब देख के प्राइस डिसाइड की जाती है, ठीक है। और इवन कुछ फ़ोन जो है वो इंडिया में लॉन्च भी नहीं किए जाते, क्योंकि वो फिर बात वही है कि इंडिया में कस्टमर हमारे जो है मेनली मिडिल क्लास के लोग ज़्यादा हैं, ठीक है, इंडिया में मोस्टली, ठीक है, मोस्टली क्राउड जो है वो मिडिल मैन की है, तो फिर या फिर मिडिल क्लास है, तो हम लोग क्या करते हैं भाई, एक ट्वेंटी टू थर्टी थाउजेंड का फ़ोन लेना ही प्रेफर करते हैं। इससे ज़्यादा का जैसे कई सारे फ़ोन्स होते हैं जो शो ऑफ के लिए ज़्यादा होते हैं, वो इंडिया में आते ही नहीं है, ठीक है। मोस्टली वन प्लस और नोकिया के साथ ये चीज़ होती है, आईफोन तो खैर अब स्टेटस वाली बात है, ठीक है। चलो खैर ये आई होप क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। ये पॉइंट सर इसमें रहते हैं ग्लोबल मार्केट में। अब सबसे इंपॉर्टेंट आपका फोर्थ नंबर का है। अब देखो अक्सर लोग क्या करते हैं ना, जैसे आपका एक हो गया गवर्नमेंट मार्केट, एक होता है आपका क्या गवर्नमेंट मार्केट, ठीक है, गवर्नमेंट मार्केट, और एक होता है नॉन प्रॉफिट मार्केट। एक क्या होता है आपका नॉन प्रॉफिट मार्केट। अब ध्यान से समझना इस चीज को, ये बेसिकली जो गवर्नमेंट मार्केट है और जो आपका नॉन प्रॉफिट मार्केट है, इनका जो थीम है, ठीक है, इनका जो थीम है वो सेम ही है, लेकिन अक्सर आप इसे देखोगे जो कई सारी बुक्स होती हैं जो इन दोनों को अलग-अलग लिखते हैं, कुछ लोग इनको साथ के साथ लिखते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इनका जो थीम है वो आपको पता होना चाहिए, एक जैसा ही होता है लगभग लगभग, ठीक है। बताता हूँ इनका क्या क्रक्स है, इन मार्केट्स में होता क्या है। <clears throat> तो सबसे पहली बात आप यहाँ पर समझो, जो परचेजिंग पावर होती है गवर्नमेंट मार्केट या फिर नॉन प्रॉफिट मार्केट की, क्या होती है भाई, परचेजिंग पावर। परचेजिंग पावर। अच्छा, ये सभी मार्केट हम वैसे इकोनॉमी के टर्म में पढ़ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर ये जो मैं वर्ड यूज करने वाला हूँ अगली लाइन में, वो in the terms of a marketer है, ठीक है। तो अगर मैं बात करता हूँ मेरा जो गवर्नमेंट मार्केट है, या फिर मैं बात करता हूँ मेरा जो नॉन प्रॉफिट मार्केट है, उसकी जो परचेजिंग पावर, परचेजिंग पावर का मैं एक बार हिंदी में ही बता देता हूँ। देखो <clears throat> देखो तो इन दोनों में क्या होता है आपका गवर्नमेंट मार्केट में और आपका नॉन प्रॉफिट मार्केट में एक जो एक पर्टिकुलर टर्म है वो सेम रहता है, कौन सा, परचेजिंग पावर का, ठीक है, कौन सा रहता है, परचेजिंग पावर, क्लियर है। अब ये परचेजिंग पावर क्या होती है, इसको हम थोड़ा सा समझते हैं। इसको हिंदी में बोला जाता है आपका क्रय शक्ति, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, क्रय शक्ति, ऐसा क्रय शक्ति, तो ये हो गया। या फिर इसको हिंदी और थोड़ा बेसिक टर्म्स में बोलूं, लेमन टर्म्स में, तो खरीदने की क्षमता, ठीक है, खरीदने की क्षमता। तो ये जो बेसिकली आपका परचेजिंग पावर है, ये गवर्नमेंट मार्केट हो जाए चाहे आपका नॉन प्रॉफिट मार्केट हो जाए, इन दोनों में ही जो परचेजिंग पावर है किसकी, मार्केट की। अब इसमें यहाँ पे जो मैं मार्केट वर्ड का जब यूज करूँगा, मैंने आपको बताया कि ये जो मार्केट अभी मैं यूज करने लगूंगा ये होगा आपका मार्केटर के टर्म में, यानी कि यहाँ पे जो भी हमारे पास खरीदने वाले लोग आएंगे उनको मैं बोल रहा हूँ मार्केट, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि गवर्नमेंट मार्केट या फिर नॉन प्रॉफिट मार्केट की परचेजिंग पावर कैसी होती है, तो हमेशा याद रखना लिमिटेड होती है, ठीक है। कैसी होती है, लिमिटेड परचेजिंग पावर होती है, यानी कि उनका जो खरीदने की क्षमता है वो एक लिमिट तक है।
तो इसमें जो कंपनीज होती हैं, यानी कि जो कंपनीज बेचेंगी अपना सामान इस मार्केट में, उनको क्या ध्यान रखना होता है कि वो इस लिमिट के अंदर अपना सामान बेचे तो सही, लेकिन ऐसा ना हो कि क्वालिटी से कंप्रोमाइज करना पड़ जाए या फिर अदर फीचर्स में उनको कंप्रोमाइज करना पड़ जाए, ठीक है। अच्छा ये देखो, अब ये परचेजिंग पावर के ऊपर थोड़ी सी बात करते हैं, है ना, यहाँ से क्वेश्चंस बनेंगे। इन दोनों का यहाँ पर आप क्राइटेरिया समझो, बहुत ही ध्यान से समझना, ठीक है। देखो जब हम गवर्नमेंट की बात करते हैं, गवर्नमेंट मार्केट की, यानी कि यहाँ पर जो गवर्नमेंट मार्केट है बेसिकली यहाँ पे हमारा जो कस्टमर होगा वो कौन होगा, गवर्नमेंट होगी, और सर्विसेज कोई कंपनी यहाँ पर इसको प्रोवाइड करेगी। तो अब जो कंपनी सर्विस प्रोवाइड करती है गवर्नमेंट को, वो क्या करती है, बिड लगाई जाती है, ठीक है। बिड पता है ना, बिड उसको बोलते हैं, अरे क्या बोला जाता है हिंदी में, बोली लगाना, है ना। बोलियां लगती हैं कि जैसे कि आप यही देख लो, कई सारे टेंडर निकलते हैं, निकलते हैं ना टेंडर कई सारे। अगर आपको कोई गवर्नमेंट को सर्विस लेनी है तो वो क्या करती है, टेंडर निकालती है। अब उन टेंडर्स में क्या होगा, बिड लगेगी। उस बिड के अकॉर्डिंग आपको क्या करना पड़ेगा, उस बिड के अकॉर्डिंग आपको गवर्नमेंट जो भी प्रोजेक्ट है वो उठा के दे देगी, ठीक है। अब नॉन प्रॉफिट मार्केट्स में क्या होता है, अब नॉन प्रॉफिट मार्केटिंग के पास जो मार्केट है नॉन प्रॉफिट, इसमें एनजीओज हो गए, ठीक है, ये सारी चीज़ें। तो जो एनजीओज होते हैं ना, इनको किसी चीज़ की ज़रूरत है तो ये लिमिटेड परचेजिंग पावर रहेगी, क्योंकि इनके पास पैसा तो ज़्यादा है नहीं, ठीक है। नॉन प्रॉफिट है तो ऑफ कोर्स पैसा नहीं होगा, जो भी फंडिंग मिलती है थोड़ी बहुत उसी से इनको सारा का सारा काम चलाना होता है, ठीक है। ये बात हो गई। अब आप एक चीज ऑब्जर्व करो कि दोनों ही केसेस में जब बिड लगाई जाती है, बिड का मतलब क्या है कि जो सबसे नीचे वाली बोली लगाएगा, सबसे कम बोली लगाएगा, उसको ये प्रोजेक्ट दे देगी। तो जो सबसे कम बोली, यानी कि यहाँ पर जो परचेजिंग पावर है, यानी कि खरीदने की क्षमता है, वो अगेन क्या हो गई, लिमिटेड हो गई। आपको पहले से बता दिया कि भाई इतने पैसे में इतना काम करना है। तो जब बिड लगाई जाएगी ना, तो जो कंपनीज बिड लगा रही हैं, यानी कि हम जो सर्विस देने वाले हैं उसके लिए हमें बिड इतनी कम भी नहीं लगा देनी है कि यार उसका जो हम अपना सर्विस देने वाले हैं वो खराब हो जाए, ठीक है ना। अक्सर क्या करते हैं, जैसे रोड डालने के लिए जो टेंडर निकलते हैं ना, तो ठेकेदार लोग उसमें बहुत कम पैसे में एक बार टेंडर निकाल लेते हैं और फिर उसमें खराब माल यूज़ करते हैं, खराब चीज़ें यूज़ करते हैं, तो उससे रोड बेकार बनता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें होती हैं, राइट। तो इससे आपको समझ आया कि गवर्नमेंट मार्केट की जो परचेजिंग पावर वो लिमिटेड क्यों है, क्योंकि उसकी जो वो जो उसमें बिड का क्राइटेरिया होता है। जबकि जो परचेजिंग पावर लिमिटेड है नॉन प्रॉफिट मार्केट की, वो किसकी वजह से है, वो है आपका जो उनके पास फंडिंग है वही शॉर्ट है, ठीक है, ड्यू टू शॉर्ट फंडिंग। तो ये सब चीजें होती हैं आपकी। ये देखो अब दोनों ही केसेस में क्या हुआ, परचेजिंग पावर लिमिटेड हो गई है, इसलिए हम इन दोनों को साथ में रख के पढ़ रहे होते हैं। लेकिन अक्सर कई लोग क्या करते हैं, इसको अलग-अलग करके देखते हैं। तो ये चीज आपको समझ में आई होगी, I hope, ठीक है।
और इसमें सिर्फ आपके एनजीओज ही नहीं होते, याद रखना नॉन प्रॉफिट मार्केट में आपका क्या-क्या होता है ये भी एक बार पूछा गया है। एनजीओज होते हैं, यूनिवर्सिटीज होती हैं, ठीक है। यूनिवर्सिटीज का एक बार एक क्वेश्चन आया हुआ है, यूनिवर्सिटीज किस टाइप का मार्केट है, यूनिवर्सिटी होती है नॉन प्रॉफिट मार्केट, ठीक है। तो आपको यूनिवर्सिटी को अगर कोई चीज़ आपको बेचनी है, सेल करनी है, तो आपको अपना प्रोडक्ट की प्राइसिंग इस हिसाब से करनी पड़ेगी कि यार प्रोडक्ट भी अच्छा हो और वो उसमें इतना ज़्यादा आपको, अ, ये ना हो कि आप सस्ता करने के चक्कर में उसका प्रोडक्ट की क्वालिटी ही ख़राब कर दो, ठीक है। ये इस मार्केटिंग, इस मार्केट में आपको ध्यान रखना होता है, ठीक है। चैरिटेबल, अ, ये इसमें आपका चैरिटेबल एनजीओ तो मैंने बताई दी है, ठीक है। नॉन गवर्नमेंट, अ, जो आपके ऑर्गेनाइजेशंस हो गए कई सारे, और सारे एनजीओज नहीं, नॉन प्रॉफिट एनजीओज, ठीक है, ओनली। इसके अलावा क्या हो गया, यूनिवर्सिटीज़ हो गए आपके, कई सारे गवर्नमेंट एजेंसीज भी होती हैं इसमें, ठीक है ना। क्या हो गया भाई आपका एक गवर्नमेंट एजेंसीज, ये भी आप नोट डाउन कर लो इसको, गवर्नमेंट एजेंसीज। कई बार ये क्या करती हैं गवर्नमेंट एजेंसीज, ये भी नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में, नॉन प्रॉफिट मार्केट में इंक्लूडेड रहती हैं, ठीक है। तो ये बात हो गई, आई होप आपको पूरे के पूरा जो क्राइटेरिया है ये क्लियर हो गया होगा। तो अब पता चल गया आपको मेजरली हमारे जो की कस्टमर मार्केट्स होते हैं उनमें क्या हुआ, हमने गवर्नमेंट मार्केट देख लिया जहाँ पे गवर्नमेंट को हम बेचेंगे, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस को बेचेंगे, किन चीज़ों की हमें यहाँ पे देखना होता है, ध्यान रखना होता है, लिमिटेड परचेजिंग पावर होती है, ठीक है। इसके ऊपर आपका आ गया कौन सा, आ, देखो ग्लोबल मार्केट आ गया एक आपका, देन इसमें आपका इंडस्ट्रियल और बिजनेस मार्केट आ गया, देन इसके ऊपर हमारा आ गया कंज्यूमर मार्केट, ठीक है। ये हमारे की कस्टमर मार्केट्स होते हैं, ठीक है ना। क्लैरिफाइड है सारी की सारी चीज़ें। यहाँ पर हमारा जो बेसिक्स था ना पूरा मार्केटिंग का वो खत्म हो गया। अब हम थोड़ी सी, अ, इंपॉर्टेंट चीज़ों पे बात करेंगे और अब थोड़ा सा टेक्निकल चीज़ें, अ, यहाँ पे आपकी पिक्चर में आ जाएंगी, ठीक है। पूरा रिवाइज ज़रूर कर लेना और टेस्ट भी आपका जल्दी ही होने वाला है, ठीक है। तो टेस्ट के लिए रेडी रहो, कभी भी टेस्ट हो जाएगा। और मैं जब टेस्ट लेता हूँ मेरा मन नहीं होता पहले से बताने का, ये लगता है यार सिर्फ जाके सीधा टेस्ट ले लो, पता तो लगे कौन क्या पढ़ रहा है, है ना, ये चीज़ है। खैर, अ, अब हम बात करेंगे किसकी, मार्केटिंग की बात करेंगे। मार्केट्स के बारे में जितनी कहानी थी वो सारी फिनिश हो गई, मार्केटिंग की बात करेंगे, ठीक है। चलो थोड़ी सी बात कर ही लेते हैं अभी भी। अच्छा यार एक चीज़ और ये देखो, ये मैंने आपको बताया है क्या, एक पॉइंट गवर्नमेंट मार्केट हो गया, ऊपर हमारा ग्लोबल मार्केट। हाँ ग्लोबल मार्केट में मैंने आपसे क्या बोला भाई, कंपनीज को अलग-अलग कंट्रीज में जाना है, अपना प्रॉफिट देखना है। लेकिन एक चीज़ आप यहाँ पर नोट डाउन करो कि ग्लोबल मार्केट में ना अल्टीमेट विनर्स जो है वो कंज्यूमर्स ही होते हैं, ठीक है ना। अल्टीमेट विनर्स, अल्टीमेट विनर्स कौन होंगे भाई, कंज्यूमर होंगे। कौन होंगे, कंज्यूमर। अब जैसे कि इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल आप ये देख लो मोबाइल फोन्स का, ठीक है। आज के टाइम पे मोबाइल फोन्स, अ, टेन थाउजेंड में आ पा रहे हैं, किस वजह से? क्योंकि जो, अ, फॉरेन कंट्रीज़ की, अ, मोबाइल कंपनीज है, लाइक आपका शॉमी हो गई, ठीक है। एक फैक्ट तो मैंने आपको दिखा दिया कंपनीज को क्या-क्या ध्यान में रखना है, लेकिन दूसरा एस्पेक्ट इसका ये भी याद रखना कि भाई कंज्यूमर को अल्टीमेट यहाँ पे क्या मिल रही है, जीत मिल रही है। लाइक शॉमी कंपनी हो गई, रियलमी हो गई, ये खैर सारे एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, ठीक है ना। अ, शॉमी, रियलमी, ओप्पो, वीवो, ये सब एक ही के हैं, ठीक है। चलो खैर, ये जो कंपनीज है ये इससे हो क्या रहा है कि सस्ते में स्मार्टफोन आ रहे हैं, बट उससे फायदा कंज्यूमर्स का हो रहा है कि उन्हें सस्ते में प्रोडक्ट मिल जा रहा है, ठीक है। पहले क्या था कि स्मार्टफोन अगर हम, अ, यहीं पे देखें तो अदर जो कंपनीज हैं कुछ हमारी इंडिया की, वो क्या करती थी, फॉरेन से अपना फ़ोन लेती थी, उसके ऊपर अपना टैग लगा देती थी और उसको बेच देती थी ज़्यादा दामों में, ठीक है। तो ये बात है। तो अल्टीमेटली ग्लोबल मार्केट से होता क्या है कि कई जगह की जो अलग-अलग कंट्रीज़ की जो बेस्ट चीज़ है वो हमें काफ़ी कम रेट में देखने को मिल जाती है, तो उसकी हमें क्वालिटी बहुत अच्छी मिलेगी या फिर उसकी जो हमें प्राइसिंग है वो बहुत बेस्ट मिल जाएगी, ठीक है। ये चीज़ भी है, एक ये भी आपसे चीज़ पूछी जाती है। खैर मार्केटिंग, मार्केटिंग की चलो यार एक डेफिनेशन लिखा तो मार्केटिंग की ना कई सारी डेफिनेशन है। मैंने आपसे क्या बोला था इसकी, जब मैंने आपको मेटा मार्केटिंग बताया तो बोला मैनेजरियल डेफिनेशन अलग होगी, सोशल डेफिनेशन मार्केटिंग की अलग होगी। इसके अलावा भी कई सारे लोगों ने इसकी डेफिनेशंस दी हैं। लाइक एक हो जाता है आपका एएमए। एएमए क्या है भाई? ये है आपका आ, क्या बोलते हैं इसको, अमेरिकन मार्केटिंग एसोसिएशन, ठीक है। क्या बोलते हैं? American marketing association. Marketing then A से लिख लोगे ना एसोसिएशन, लिख लो भाई एसोसिएशन। इसने क्या इसकी डेफिनेशन दी है बेसिकली, लिखो मार्केटिंग कंसिस्ट ऑफ, क्या लिखोगे भाई? अच्छा ये जितनी भी डेफिनेशन लिखाऊंगा ना, ये जो चार पांच लोगों की अभी मैं डेफिनेशन लिखवाऊंगा आप लोगों को, उनकी डेफिनेशन डिट्टो क्वेश्चन में आएगी, ठीक है ना। बिल्कुल भी वर्ड्स में आपको बदलाव नहीं करना, जैसे मैंने आपको सीआरएम की डेफिनेशन कराई थी ना, वर्ड्स से वो आपसे खेलेगा। खैर marketing is the sorry marketing consist of the performance, consist of the performance, यानी कि क्या कंसिस्ट करता है ये, परफॉर्मेंस को, ठीक है, of business activities, of business activities, activities. इसके आगे क्या होगा भाई, दैट डायरेक्ट द फ्लो, ठीक है, that direct the flow, directs the flow of goods and services, goods and services, यानी कि जो मार्केटिंग है ना उसमें परफॉर्मेंस रहती है किसकी भाई, बिजनेस एक्टिविटीज की, जो डायरेक्ट करता है कि आपका गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो है वो कैसा रहेगा, ठीक है। फ्रॉम प्रोड्यूसर, अब देखो फ्लो कैसे कैसे होगा, चलो यार ये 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 बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से लिख लो, इसका मैं आपको फिगर मैं ही बना देता हूँ। चलो देखो सबसे पहले क्या होगा आपका, पिक्चर में आएगा हमारा प्रोड्यूसर, ठीक है, क्या आएगा, प्रोड्यूसर या फिर मैन्युफैक्चरर, क्या आएगा भाई, प्रोड्यूसर या फिर मैन्युफैक्चरर आएगा। इसके बाद आपका आता है सप्लायर, ठीक है, कौन आएगा भाई, सप्लायर आएगा। सप्लायर के बाद में आपका आएगा रिटेलर, ठीक है, सप्लायर के बाद में, अच्छा देखो ये रिटेलर भी आ सकता है यहाँ पर आपका, या फिर यहाँ पर आपका कंज्यूमर भी आ सकता है, या फिर यहाँ पर आपका कस्टमर भी आ सकता है, आ, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर यहाँ पे रिटेलर आया हुआ है तो साइकिल आगे चलेगी। इसके बाद आपका क्या आएगा, अच्छा देखो रिटेलर या फिर कस्टमर आया है तो साइकिल, कस्टमर के केस में साइकिल यहाँ खत्म हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। रीजन आपको पता होगा क्योंकि कस्टमर जो है वो यूज कर भी सकता है उस प्रोडक्ट को या फिर नहीं भी कर सकता है, ठीक है। कंज्यूमर है तो वो अल्टीमेटली चेन आपकी यहीं पे एंड हो जाएगी, ठीक है। हर एस्पेक्ट देखते हुए चलना है, बिल्कुल अपने दिमाग को आपको खोल के रखना है, राइट। रिटेलर हो गया, अब रिटेलर के पास से जो चीज़ है आपकी कहाँ जाएगी, आ, इसे यहाँ लिख देता हूँ, ये आपका जाएगा कंज्यूमर तक फिर, ठीक है, कंज्यूमर तक जाएगा। या फिर इस कंज्यूमर की जगह आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, ये वाले नहीं, ये वाले कंज्यूमर की जगह आप क्या लिख सकते हो, एंड यूजर, ठीक है, क्या लिखोगे भाई, एंड यूजर। तो बेसिकली डेफिनेशन पूरी क्या बन गई, marketing consist of the performance of business activities that directs the flow of goods and services from. अब ये पूरी, ये मैंने आपको चार्ट सा बनवा दिया इसको, ये बेसिकली डेफिनेशन में इंक्लूडेड रहता है, लेकिन चार्ट में भी देख लो, ठीक है। फ्रॉम प्रोड्यूसर या फिर मैन्युफैक्चरर टू सप्लायर टू आपका रिटेलर टू आपका एंड यूजर, ठीक है। ये जो चार्ट बनाया है मैंने, इसको ही नोट डाउन करना, लैंग्वेज में मत लिखना इसको, ठीक है। समझ में आ, आ, समझ में आया बेसिकली कि जो अमेरिकन मार्केटिंग एसोसिएशन है उसने क्या बोला भाई, मार्केटिंग में बेसिकली कुछ एक्टिविटीज की परफॉर्मेंस हमें मिलती है कि किस तरीके से हमारा जो गुड्स एंड सर्विसेज है वो कंज्यूमर तक हमारा पहुंच रहा है बेसिकली, ठीक है। ये बताया एएमए ने। अभी हम इसके ऊपर जो मार्केटिंग है पूरी अंडरस्टैंडिंग लेके आएंगे, नेक्स्ट वाले लेक्चर में मिलते हैं इसके ऊपर, ठीक है। ये डेफिनेशन आप नोट डाउन करके रखो, देन हम इसके और भी किन किन लोगों ने इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस दी हैं, क्या क्वेश्चन बनते हैं वो देख रहे होंगे, ठीक है। और आई होप आप लोग अच्छे से मेहनत कर रहे हो और मैथ्स एंड रीजनिंग भी अच्छे से करते जा रहे हो, ठीक है। मैथ्स एंड रीजनिंग बिल्कुल नहीं छोड़नी है। मैंने आपको सी एच एस एल के थर्टी सिक्स सेट दिए हुए हैं, उसमें विथ आपका जो एक कंटेंट्स वाली फाइल होती है वो भी बना के दी है, ठीक है। टेलीग्राम पे भी डाल दी है भाई, डाउनलोड कर लो, उसको यूज़ करो, ठीक है। इसमें आपको अलग अलग ये भी नहीं है कि स्क्रॉल करने में, कई बार मैंने देखा इश्यूज मुझे क्योंकि फेस करने पड़ते थे कि भाई उसमें स्क्रॉल बहुत करना पड़ता था कंपाइलेशंस में, और एक एक करके रखो तो वो स्टोर करने में दिक्कत होती। तो हमने तो यहाँ पर आपको कंटेंट्स वाली फाइल अलग से बना के दी है कि आप आ, क्या करोगे, जंप करके जा पाओगे, ठीक है। तो उसे यूज करो और यहाँ से आप अर्थमेटिक के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर डालो। अर्थमेटिक हो गया और आपका रीजनिंग हो गया। इसके बाद में जो डाउट डिस्कशन ग्रुप है वहां पे आपस में डिस्कस करो, कुछ क्वेश्चंस तो वहां पे शॉर्ट आउट हो जाएंगे, है ना। जो भी फिर डाउट है उसे आप पीडीएफ फाइल में बना के डाल देना डाउट बोल के, ठीक है। लेकिन आपस में डिस्कशन करो और आपस में डिस्कशन करना है टेलीग्राम ग्रुप पे मैं देखता हूँ कई सारे बच्चे फालतू का डिस्कशन भी करते हैं। फालतू का डिस्कशन नहीं करना है, I am very serious about that, ठीक है। टाइम वेस्ट नहीं करना है, टाइम को यूटिलाइज करो। आपको समझ नहीं आता क्या एक एक सेकंड आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इतनी मेहनत की जा रही है आपके लिए, सब किया जा रहा है, तो बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करना, ठीक है ना। समझ में आती है सारी बातें? चलो मेहनत करो अच्छे से, ये सारी की सारी चीजें करते रहो। और जिन्होंने अभी तक चैप्टर वाइज खत्म नहीं किया है बेसिक्स, तो डियर करो। कब करोगे भाई खत्म? अभी आपको क्या करना है, टाइम स्पीड डिस्टेंस उठाना है, ठीक है। मैंने आपको लास्ट टाइम होमवर्क दिया था टाइम एंड वर्क का, अब टाइम आ गया है कि आप टीएसडी को उठाओगे, ठीक है। चलो, और रीजनिंग में तो डेली के डेली आपको एक ना एक प्रैक्टिस सेट लगाने ही लगाना है, ठीक है। ये 36 सेट है ना, इनकी रीजनिंग के डेली 25 क्वेश्चंस लगाने हैं अगले एक महीने। अब तो एक महीना भी एग्जाम के लिए बचा नहीं है, ठीक है। एक काम करो, 15, अ, दो, दो सेट लगाओ इसके, ठीक है, 15 डेज में फिनिश हो जाएगा। क्लियर है मेरी बात? चलो खैर, अब मेहनत करो अच्छे से, मेहनत का कोई सब्स्टिट्यूट है नहीं। एंड अब इस सेशन को यहीं पे एंड करता हूँ। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.